नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel PLCRD HAM Education के अंदर। साथियों, आज के इस वीडियो में आपके लेकर आए Pashudhan Sahayak के इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों का वीडियो नंबर चौहत्तर, जो कि Veterinary Gynaecology सब्जेक्ट से लिया गया और Veterinary Gynaecology सब्जेक्ट के तीसरे नंबर का वीडियो। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो भी दोस्त चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा ले, जिससे कि आपको पल पल की न्यूज़ मिलती रहे। साथ में वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले। और अब से पहले मैंने जो वीडियो डाल रखे हैं वो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो। साथियों, आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन है, डिस्टोकिया में किस उपकरण से बच्चे को खींचकर बाहर निकालते हैं? डिस्टोकिया के अंदर श्रेयर्स उपकरण है, उसके द्वारा बच्चे को खींचकर बाहर निकालते हैं। तो इसके अंदर सी ऑप्शन होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं डिस्टोकिया के बारे में। डिस्टोकिया क्या है? डिस्टोकिया प्रसव की वह स्थिति है जिसमें मादा पशु अपने स्वयं के प्रयास से बच्चे को जन्म नहीं दे पाती, उसे हम डिस्टोकिया कहते हैं। और यह अधिकतर डेयरी की गाय और भैंसों के अंदर होता है। तो इसे हम श्रेयर जो उपकरण है उसकी सहायता से बच्चे को खींचकर बाहर निकालते हैं। तो इसके अंदर सी ऑप्शन इसका आंसर है। वो नेक्स्ट है, मद चक्कर की किस अवस्था में पशु मद में आता है? मद चक्कर की फोलिकुलर फेज अवस्था है, उसके अंदर पशु मद के अंदर आता है। तो इसके अंदर ए ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, मद चक्कर की किस अवस्था में कार्पस लूटियम से प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन स्रावित होता है? मद चक्कर की ल्यूटियम फेज अवस्था के अंदर कार्पस लूटियम से प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन स्रावित होता है। तो इसके अंदर बी ऑप्शन आंसर होगा। और मध्य चक्कर दो मध्यकाल के बीच की अवधि को मध्य चक्कर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर का वह रोग जिसमें वृषण ह्रास बहुत तेज गति से होता है उसे कहते हैं, उसे हम टेस्टिकुलर डिजनरेशन कहते हैं, जिसके अंदर वृषण ह्रास बहुत तेजी से होता है। तो इसके अंदर ए ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पशु है जो ताव या मद में क्लाइटोरिस को बार बार दिखाता है? तो यह घोड़ी है जो कि मद के अंदर क्लाइटोरिस को बार बार दिखाती है। सी ऑप्शन आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा मादा पशु मद में ब्लटिंग आवाज करता है? तो यह बकरी है जो कि मद के अंदर ब्लीटिंग की आवाज निकालती है। सी ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटे सींगों की सफेद रंग की गोवंश नस्ल में निम्न में से कौन सा रोग होता है? छोटे सींगों की जो सफेद रंग की गोवंश की नस्ल है उन उसके अंदर व्हाइट हाइफर डिजीज रोग अधिकतर होता है। तो इसके अंदर सी ऑप्शन आंसर है। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब गाय के नर व मादा बच्चा होता है तो उनमें मादा बच्चा 90% बांझ होता है, उसे कहते हैं। काफ़ी अच्छा और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब गाय के नर व मादा बच्चा होता है उसमें से मादा बच्चा नब्बे परसेंट बांझ होता है, उसे हम फ्रीमार्टिन कहते हैं। तो बी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सांड जब मादा पशु के वल्वा को सूंघकर अपना मुंह ऊपर कर दांत दिखाता है उसे कहते हैं, उसे हम फ्लेशमैन रिएक्शन कहते हैं। ए ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर सांड में ब्रुसेला के कारण होता है, नर सांड में ब्रुसेला के कारण वृषण शोथ होता है, ए ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पशु के वीर्य में सबसे अधिक शुक्राणु की सांद्रता प्रति मिली होती है? तो यह मेंढा के अंदर होती है। मेंढा और बकरे के अंदर शुक्राणु की जो सांद्रता है वो प्रति मिली अधिकतम होती है, ए ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवंश की कृत्रिम योनि का तापक्रम होना चाहिए। गोवंश की कृत्रिम योनि का तापक्रम 41 डिग्री सेंटीग्रेड होना चाहिए, सी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवंश की कृत्रिम योनि में कितने तापमान का गर्म पानी डालना चाहिए? तो गोवंश की जो कृत्रिम योनि है उसके अंदर 45 से 50 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान का गर्म पानी उसके अंदर डालना चाहिए, बी ऑप्शन होगा। दोस्तों ये काफ़ी अच्छे और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवंश की कृत्रिम योनि में कितना दाब रखना चाहिए? गोवंश की कृत्रिम योनि में 45 से 55 एम एम एच जी का दाब रखना चाहिए, बी ऑप्शन होगा इसमें भी। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूटेराइन मिल्क को कहते हैं, यूटेराइन मिल्क स्टोट्रोफ को कहते हैं, तो डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, नर पशु के वृषण का रोग पुनः ठीक नहीं हो सकता, उसे हम डिजनरेशन कहते हैं, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, वृषण वृषणों का वृषण कोश में नहीं उपस्थित होने की स्थिति को कहते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये भी। वृषणों का वृषण कोशों में उपस्थित नहीं होने की स्थिति को हम क्रिप्टोरिकिज्म कहते हैं, ए ऑप्शन इसका आंसर है। नेक्स्ट है, कार्पस ल्यूटियम किस हार्मोन को स्रावित करता है? कार्पस ल्यूटियम एलएच हार्मोन को स्रावित करता है। सॉरी दोस्तों, कार्पस ल्यूटियम किस हार्मोन को स्रावित करता है? कार्पस ल्यूटियम प्रोजेस्टोन हार्मोन को स्रावित करता है, सी ऑप्शन आंसर होगा। नेक्स्ट है, डिंबक्षरण हेतु किस हार्मोन की आवश्यकता होती है? तो डिंबक्षरण के लिए एलएच हार्मोन की आवश्यकता होती है और एलएच का मतलब है luteinising hormone, B option. Next है, पशुओं में अंडे का निषेचन मादा पशु के किस अंग में होता है? तो यह डिंब वाहिनियों में होता है। पशुओं में अंडे का निषेचन मादा पशुओं के डिंब वाहिनी अंग में होता है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, एआरबी जांच किस जीवाणु या विषाणु के लिए की जाती है? एआरबी जांच ब्रुसेला नामक जो जीवाणु है, विषाणु है, उसके लिए की जाने वाली जांच है एआरबी। और जो ब्रुसेला जो वायरस है, जीवाणु है, वो ग्राम में प्लस प्रकार का वायरस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाइट हाइपर बीमारी में ट्यूबुलर जेनेटिलिया का सेगमेंटल एप्लेसिया हो जाता है, तो इसके अंदर सी ऑप्शन होगा। व्हाइट हाइपर बीमारी में ट्यूबुलर जेनेटिलिया का सेगमेंटल एपेलेसिया हो जाता है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट है, बैंक्स डिजीज कहते हैं, काफी अच्छा क्वेश्चन है। बैंक्स डिजीज ब्रुसेलोसिस बीमारी को कहते हैं, सी ऑप्शन आंसर होगा। और ब्रुसेलोसिस जो बीमारी है उसका प्रमुख लक्षण है छः से नौ माह यानी अंतिम तिमाही के अंदर गर्भपात का होना ब्रुसेलोसिस का प्रमुख कारण है और ब्रुसेलोसिस को बैंक्स डिजीज भी कहते हैं, सी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में ब्रुसेलोसिस किस नाम से जाना जाता है? मनुष्य के अंदर ब्रुसेलोसिस ऑन्डुलेटिंग फीवर या माल्टा फीवर के नाम से जाना जाता है। इसके अंदर ए व बी सी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रुसेला का कौन सा स्ट्रेन भेड़ व बकरी में गर्भपात करता है? तो यह ब्रुसेला मेलिटेंसिस है जो कि भेड़ व बकरी के अंदर गर्भपात का कारण बनता है, डी ऑप्शन। गाय में ट्राइकोमोनियासिस नामक रोग का प्रमुख लक्षण, गाय के अंदर ट्राइकोमोनियोसिस नामक जो रोग है उसका प्रमुख लक्षण है मध चक्कर का छोटा होना, मध चक्कर का लंबा होना, गर्भ गर्भाशय में मवाद पड़ जाना, ये सभी प्रमुख लक्षण है। तो इसके अंदर डी ऑप्शन आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भेड़ व बकरी जब मद में होती है तो मेंढा व बकरा मादा पशु के पास एक विशेष प्रकार की आवाज करता है, उसे हम न्यूडिंग कहते हैं। काफी अच्छा क्वेश्चन है, बी ऑप्शन। नेक्स्ट है, सांड का वीर्य इकट्ठा करने हेतु कौन से मॉडल का एवी काम में लिया जाता है? यह डेनिस मॉडल का एवी काम में लेते हैं, बी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, ब्रुसेला नामक रोग का कौन सा मृत टीका है? ब्रुसेला नामक रोग के अंदर जो मृत टीका काम में आता है वो बी ए पैंतालीस बटे बीस है, सी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, ब्रुसेला की जांच हेतु दुग्ध द्वारा कौन से परीक्षण की जांच की जाती है? ब्रुसेला की जांच हेतु दुग्ध द्वारा एमआरटी परीक्षण की जांच की जाती है, सी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट है, कौन से पशु में काउपर्स ग्रंथि बहुत अधिक प्रकार से विकसित होती है? तो यह नर घोड़े के अंदर होती है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट है, किस पशु में सिग्मोइड फ्लेक्सर वृषण कोश से पहले होता है? काफी अच्छा वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यह सुअर के अंदर होता है, सिग्मोइड फ्लेक्सर वृषण कोशों से पहले होते हैं, सी ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन, सांड के लिंग की लंबाई होती है, सांड के लिंग की लंबाई 100 सेंटीमीटर होती है। किस पशु में डिफ्यूज टाइप का अपरा पाया जाता है? तो यह डिफ्यूज टाइप का अपरा ऊँटनी के अंदर पाया जाता है। और इसके अतिरिक्त ऊँटनी के अतिरिक्त डिफ्यूज प्रकार का जो अपरा है वो घोड़ी व सुअरी के अंदर भी पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घोड़े के लिंग की लंबाई होती है, घोड़े के लिंग की लंबाई 90 सेंटीमीटर होती है, डी ऑप्शन। और नेक्स्ट है, नर सुअर के लिंग की लंबाई, नर सुअर के लिंग की लंबाई 55 सीएम होती है, सी ऑप्शन होगा। कुत्ते के यौवनारंभ अवस्था होती है, कुत्ते की यौवनारंभ अवस्था 7 से 10 माह होती है, बी ऑप्शन। और सुअर की यौवनारंभ अवस्था 6 माह होती है, सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरगट नामक औषधि निम्न में से किस काम आती है? अरगट नामक औषधि गर्भाशय के संकुचन बढ़ाने के काम आती है। काफ़ी अच्छा और वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसके अंदर ए ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन, मद का सिंक्रोनाइजेशन साधारणतः किस पशु में किया जाता है? मद का सिंक्रोनाइजेशन साधारणतः गाय के अंदर किया जाता है, डी ऑप्शन है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोइजेकुलेशन विधि से वीर्य प्राप्त करने में हानि है। इलेक्ट्रो इजेकुलेशन विधि है, उसके अंदर वीर्य प्राप्त करने में हमें वीर्य के साथ पेशाब आ जाता है। तकनीकी ज्ञान अच्छा होना चाहिए और कुछ नर इस विधि में वीर्य स्खलित नहीं करते। उपरोक्त सभी हानियाँ होती है, डी ऑप्शन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गाय सांड के प्रति स्खलन वीर्य का आयतन होता है। गाय सांड के प्रति स्खलन के वीर्य का आयतन 5 से 10 एम एल होता है, ए ऑप्शन होगा। श्योर दोस्तों 5 से 8 एम एल। नेक्स्ट है, घोड़े के प्रति स्खलन पर वीर्य प्राप्त होता है। घोड़े के प्रति स्खलन पर वीर्य 125 एम एल प्राप्त होता है, सी ऑप्शन। और सुअर के प्रति स्खलन पर वीर्य 215 एम एल प्राप्त होता है, डी ऑप्शन। नेक्स्ट है, सांड के वीर्य के लिए अच्छा तनुकरण हेतु प्रसारक है। सांड के वीर्य के लिए अच्छा तनुकरण जो प्रसारक है वो एग योक साइट्रेट मॉडिफाइड है, तो इसके अंदर ए ऑप्शन होगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल एन टू का साधारण तापमान होता है। काफ़ी अच्छा वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एल एन टू यानी लिक्विड नाइट्रोजन का जो साधारण तापमान है वो माइनस एक सौ छियानवे डिग्री सेंटीग्रेड होता है, ए ऑप्शन होगा। और एल एन टू का वाष्पीकरण तापमान है, एल एन टू का जो वाष्पीकरण तापमान है वो माइनस एक सौ पचानवे पॉइंट आठ डिग्री सेंटीग्रेड है। और इसका जो जमाव बिंदु होता है एल एन टू का वो माइनस दो सौ बारह डिग्री सेंटीग्रेड होता है। और इसका घनत्व माइनस जीरो पॉइंट आठ जीरो आठ तीन होता है। एल एन टू का घनत्व जीरो पॉइंट आठ जीरो आठ तीन होता है और इसका जमाव बिंदु माइनस दो सौ बारह डिग्री सेंटीग्रेड। तो दोस्तों ये थे आज के वीडियो के कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा और पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।